धीरे धीरे धीरे।
कीड़े भी हैं।
उधर उधर वाली जगह जो है ख़राब हो गई है। हाँ जी, तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, राम राम जी, जय माता दी, राधे कृष्णा जी सबको। कैसे हैं सब लोग? आशा करती हूँ कि बहुत अच्छे से होंगे सभी लोग और हम भी ठीक ही हैं। हिमाचल का मौसम सुबह से जो है छुटपुट बारिश जो है वो लगी हुई है, तो सुबह का नाश्ता वगैरह सब कुछ हो चुका है। हाँ अभी बता रही हूँ, तो हो चुका है।
हाँ बताओ इसके बारे में कबाड़ के बारे
नैना जो है स्कूल जा चुकी है और मेरे सब्सक्राइबर पूछ रहे थे ना कि आपके बच्चों को गर्मियों की छुट्टियाँ नहीं पड़ी हैं, तो देखिए जी आज ये घर में ही है। आज से इसकी छुट्टियाँ जो हैं वो भी शुरू हो चुकी हैं। और अभी मुझे, मैं ना कुछ देख रही थी और हमने बहुत दिनों से ये मंगवा के रखा हुआ था, लेकिन पता क्या इंसान का होता है ना कि आज नहीं कल ले जाएंगे, कल नहीं परसों ले जाएंगे, और ये ऐसी ही रह जाती है फिर चीज़ें ना और ख़राब हो जाती है। अभी दिखाती हूँ आपको, इतना बड़ा नुकसान हो गया ना हमारा, अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप क्या हो गया है ये। तो हमारे यहाँ पे जैसे बगीचे वगैरह के ठेके लेने आते हैं ना नीचे इधर सहारनपुर से और नीचे से जो आते हैं ठेकेदार, उनसे हमने चावल मंगाए थे वहाँ से ना, तो उन्होंने हमारे लिए चावल लाए थे वहाँ से। मैं क्या वहाँ से चावल ले आना क्योंकि वहाँ पे ना ठीक मिलते हैं चावल। तो चावल तो अच्छे थे, एक और कट्टा भी था वो घर आ गया था, और ये जो है ना ये नीचे ही रह गया था उनके पास दुकान में, तो पता नहीं उनके वहाँ पे पानी कैसे इसमें लग गया, ये पूरा गीला हुआ हुआ है चावल। और हम भी इतने दिनों से ढील में ऐसे ही रहे ना, उन्होंने तो बोला कि ले जाओ ले जाओ आपके चावल हैं, और हमने आज लाया, ये तो आठ दस दिन हो गए। और ये वो सैला चावल जो होता है ना वो है, और ये ना पूरा ख़राब हो गया है, पूरा इस साइड से गीला। तो अभी इसको हम सूखने को डालेंगे और इसकी छटाई करनी पड़ेगी अब हमें, क्योंकि एक साइड को बारिश लग रही थी ना इसमें, एक साइड को इधर को इसमें बारिश का पानी छुआ हुआ है, तो उधर ये ऐसे हो गए हैं, ये देखो ऐसे ना इसमें फफूंद लग गई। और बाकी जो है बाकी तो ठीक है, तो इसलिए इसको हम सूखने के लिए डालेंगे। तो चलिए इसको सूखने को डालते हैं, मैं और धैर्य हम दोनों उठाएंगे, ठीक है। एक साइड से तो उठा, एक साइड से मैं उठाती हूँ।
ले
हम्म। <laughs> धीरे धीरे धीरे। <laughs> तो इसको हम यहाँ डालेंगे, यानी अंदर।
ये यहाँ पे, अच्छा
चल उठा। हाँ हाँ
वहाँ पे।
हाँ, अंदर कमरों में डालेंगे ना पार, तो फिर वहीं पे बच्चे सारे को बिखरा देंगे। आजकल बरसात के दिनों में ना ये दरवाजे जो होते हैं ना बिल्कुल जाम हो जाते हैं, तो ये ना पक्का लगाया हुआ था दरवाज़ा और ना ये खुल ही नहीं रहा था, तो दोनों ने ना, मैंने और धैर्य ने मिल के खोला ये बड़ी मुश्किल से। और हम ये जो चावल का कट्टा है ना, बोरी मतलब, ये हम उठा के ले आए अंदर। इसको हम यहाँ पे गिरा देंगे, कमरे खुले क्योंकि ये खाली है ना, तो यहाँ पे इसमें हवा लगती रहेगी और ये सूख भी जाएंगे। हाँ घेर दे इसको ऐसे। हाँ वो देखी कितना खराब हो गया ये, है ना।
हाय, इसको कट्टे को यहाँ रख दे। तो ये देखिए कितना हमारा ना बहुत नुकसान हो गया। गलती तो हमारी है, हम टाइम से लेके ही नहीं आए जब।
छी
ये देख, ये चावल कितना ख़राब हो गया है।
छी कितना गंदा है ये।
ये देखो, इसको पक्षियों को डाल देंगे बेटा।
कितना गंदा है ये छोड़ो।
गंदा क्या हो गया इसमें, पैसे लगे हुए इसके लिए, गंदा क्या हुआ इसमें। ये देख, जो ये है ना, ये वाला, ये हम निकाल देंगे ना, ऐसे ऊपर ऊपर का सारा निकाल देंगे ये ऐसे। ये तो शुक्र जो आज भी पहुंच गया है घर, नहीं तो इसमें तो कुछ भी नहीं बचना था।
हाँ खाली ये भी आना है।
ऐसे ही इतने पैसे वेस्ट हो जाने थे, बर्बाद। देख तो आस्ते फेंक, आहिस्ता बुद्धू।
अगर
तो यहाँ पे हमारे शाही ठाठ वाले <laughs> राजकुमार धैर्य जी बोल रहे थे कि मम्मा ये चावल तो सारे ख़राब हो गए, ये तो फेंकने पड़ेंगे। तो मैं इसको बोल ही रही थी ये कि इसमें ख़राब क्या है, ये जो ऊपर ऊपर से जहाँ पे पानी लगा हुआ है ना, वहाँ पे गीले गीले, वहाँ पे ये इकट्ठे जम गए हैं चावल, तो इसको हम साइड कर लेंगे ना।
कीड़े उधर उधर वाली जगह जो है खराब हो गई।
और जो बाकी साइड के चावल है वो तो ठीक है, तो इसको यहाँ पे बिखरो देंगे ना अगर नीचे, तो यहाँ पे सूख जाएगा ये और ठीक हो जाएंगे ये मतलब। और बाकी जो ये ख़राब हो चुके हैं इनको हम पक्षियों को डाल देंगे। वैसे भी हमारे घर में पक्षियों को डालते ही हैं दाना, तो ये वाले चावल उनके काम आ जाएंगे, उनका भी पेट भर जाएगा और हमारा भी काम हो जाएगा। तो गलती तो अपनी है ना, उन्होंने तो कब के ला के रखे हुए थे और बता दिया था हमारे को कि आपके जो आपने चावल मंगाए थे वो लाए हुए हैं हमने और ले जाना। तो हमारी गाड़ी भी जबकि काफ़ी बार आई वहाँ से, लेकिन फिर भी ना वही दिमाग से निकल जाती है बात। और आज बहुत दिनों के बाद जब ये ऊपर पहुँचे घर, तो ये तो कुदरती, मैं तो खेत जा रही थी, मैंने ऐसे ही देख लिया इसको, मुझे लगा ना, मैं क्या चलो चेक कर लेती हूँ कैसे चावल आए हैं, क्योंकि नीचे से ना जो ये दूसरे चावल होते हैं ना, बासमती चावल वगैरह, ये भी सस्ते पड़ जाते हैं, अच्छे मिल जाते हैं नीचे से। तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वैरायटीज़ होती है, हमारे तो यहाँ पे काफ़ी महंगा मिलता है, तो हम कई बारी मंगवा लेते हैं नीचे से ना, जैसे एक दो कट्टे मतलब बोरी मंगवा के रख लेंगे ना, और फिर हो जाते हैं यूज़ करने को, और इसलिए ये नीचे से मंगवाए थे। तो यहाँ पे सार्थक जो है ना वो भी पहुँच गया इंस्पेक्शन करने के लिए कि ये क्या हो रहा है यहाँ पे। तो इसको हमने यहाँ पे थोड़ा बिल्ला बिल्ला सा कर दिया, बिल्ला बिल्ला मतलब पतली पतली सी चादर बिछा दी इसकी, चारों तरफ को फैला दिया इसको, ताकि इसमें जो मॉइस्चर वगैरह हो ना वो सूख जाए, क्योंकि चावलों को ना हमारे ऐसा बोलते हैं कि धूप में नहीं सुखाते, इससे ना ख़राब हो जाते हैं।
तो ये हमने चावल जो है वो फैला दिए इधर उधर सारे में। बस बस यहाँ इतने दूर तक मत कर रहे, यहाँ इसने ख़राब भी फेंके हुए देख कुछ। ये देख ये देख देख। आस्ते हाथ से करो बेटा, ये अन्न भगवान है। सातु इनको उठा के इसमें इसमें डालने मम्मा, इसमें इसमें डालने ये यहाँ यहाँ हाँ यहाँ डालो, देख देख डालो, देखा ना, लो।
अच्छा। हम्म। बेचारा कर क्या करने लग रहा है।
हम्म। चलो चले। तो कभी कभी ना हमारी छोटी सी गलती की वजह से ना बाहरी नुकसान जो होता है वो हमें झेलना पड़ता है। लेकिन इसमें तो इसमें ऐसा है कि हमारे ना तीन चार किलो चावल तो ख़राब हो गए, लेकिन बाकी जो है वो बच गए। अभी देख लिए हमने, लेकिन अगर दो तीन दिन और रह गए थे ना तो सारे के सारे ये ख़राब ही हो जाने थे। तो अभी मैंने इनको डाल दिया है बाहर सूखने के लिए। वैसे भी धूप में नहीं डालते ना चावलों को, तो मैंने अंदर कमरे में ही डाल दिए। यहाँ इसलिए नहीं डाले क्योंकि यहाँ नैना सार तक खेलते हैं, तो फिर उन्होंने सारे में बिखरो देने थे वो, तो इसलिए पार डाले हैं दूसरे वाले मतलब नए कमरों में। और अभी मुझे जाना है खेत में, घास लाऊंगी थोड़ा सा <coughs> मक्की में निकालूंगी। और बच्चे ना हींग, ओहो हींग की वो लाई हुई है इन्होंने बोतल, और ये मेरे को लगता है हींग भी खाली कर दी इसमें से। तो चलिए। और ये देखिए जी, वही दिन में आ गए थे मेरे मेहमान, मेरी ननदे जो है ना वो आई थी, उनके बच्चे भी हैं यहाँ पे। और हम ना शाम के टाइम, जैसे दिन में बारिश हुई ना, शाम के टाइम बहुत ही प्यारा मौसम हो रहा था। देखिए पीछे कितना ब्यूटीफुल सा व्यू दिख रहा है ना, यहाँ पे हम फ़ोटो शूट कर रहे थे, मतलब फ़ोटो खींच रहे थे, और बाद में यहाँ पे डांस हो रहा था। पता नहीं ये वीडियो देखेंगे ना तो मुझे पक्का बोलेगी कि भाभी जी आपने ये वीडियो क्यों डाली, और मैं बोली थी मैं क्या मैं ना चैनल पे डालूंगी इसको। यहाँ पे हम बच्चे के साथ ऐसे ही थोड़ा सा इंजॉय कर रहे थे। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अभी शाम का टाइम यहाँ पे, तो मैं दाल में तड़का लगा रही हूँ। यहाँ पे मैंने तेल लिया है, उसमें डाला है साबुत जीरा, थोड़े से डाल दिए हैं प्याज, और दाल जो है ना वो मैंने पहले से ही उबाल के रखी हुई थी। तो वैसे तो भाई दाल सबको लगाती है, दाल सब तड़का सबको आता है लगाना, लेकिन मैंने बनाया था तो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और हो सकता है कोई ऐसा मेरी वीडियो देख ले जिसको ना लगाना आता हो ना, तो वो यहाँ से सीख सकते हैं। तो बस यहाँ पे प्याज लहसुन जो है ना इनको हम भून लेंगे अच्छे से, अच्छे से भून जाने चाहिए ये, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि थोड़ा कच्चा कच्चा सा रहे, क्योंकि दाल में अच्छा सा भुना हुआ होता है ना मसाला, प्याज वगैरह सब कुछ, तो वो ही अच्छा लगता है। तो बस इसको भूनने के बाद इसमें देखिए यहाँ पे मैंने डाल दिया है धनिया, तो धनिए की तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और धनिया फ़ायदेमंद भी होता है हमारे लिए। साथ में डाली है लाल मिर्ची। तो लाल मिर्ची थोड़ी ही डाली है मैंने यहाँ पे, हल्दी डाली है। कुछ ना मैं पकने के लिए भी डाल देती हूँ ताकि फ्लेवर जो है ना अंदर तक चला जाए मसालों का, अच्छे से मिर्ची ना मतलब अच्छे से हो जाती है। और अभी यहाँ पे इसको थोड़ा सा पकाने के बाद यहाँ पे डाल रही हूँ मैं इसमें टमाटर। तो बस टमाटर डाल के हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे इसको और टमाटर को अच्छे से पकाएंगे जब तक कि ये बिल्कुल गल ना जाए। तो टमाटर जो है ना वो ऐसे ही नहीं पकते, इसमें साथ में जो नमक होता है वो भी डालना पड़ता है। तो नमक भी मैं यहाँ पे इसमें डाल लूँगी। ये देखिए नमक डाल दिया मैंने और बस अभी इसको हम पकने देंगे तो दो तीन मिनट में पक जाएंगे। तो कई बार मैं करती हूँ मिक्सी में भी बारीक कर लेती हूँ, लेकिन आज मैंने ना ऐसे ही काटे थे टमाटर और ऐसे ही डाल दिए थे, तो ऐसे भी अच्छे से हो जाता है। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको पकने देंगे हम। तो बस बहुत आसान होता है दाल का तड़का लगाना, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। यहाँ पे आप इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं, मैं कई बार डालती हूँ, लेकिन यहाँ मैंने डाली थी कि नहीं मुझे ध्यान नहीं है, नहीं डाली थी शायद आज। और कसूरी मेथी डाल के ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो टमाटर जो फाइनली यहाँ पे बहुत ज़्यादा पक चुके हैं और क्योंकि चूल्हे पे बना हुआ खाना है तो इसमें धुआं धुआं आपको बहुत दिखेगा, तो प्लीज़ आप इसको इग्नोर कीजिएगा और जो मेरा एफ़र्ट है उसको देखिएगा कि मैंने कितना एफ़र्ट लगाया है इसमें। और बस यहाँ पे टमाटर को ना ये पुराने टाइम में करते थे हमारे, जैसे कड़छी को उल्टा करके ना और इस तरह से इसको मैश करते थे, तो ऐसे करके भी टमाटर की ग्रेवी बन जाती है और काफ़ी अच्छी लगती है खाने में, टेस्टी लगती है इस तरह से भी। मतलब टमाटर को इतना पकाना होता है कि उसका पूरा कच्चापन जो है ना वो निकल जाए और बिल्कुल लाल हो जाए वो टमाटर पक पक के, ऐसा बोलते हैं ना कि ऑयल रिलीज़ हो जाना चाहिए, बस वैसे ही। और बस उसके बाद इसमें जो दाल है हमारी वो डाल देंगे हम। और आसान तरीका, यहाँ पे देखिए कसूरी मेथी अब डल रही है, कोई बात नहीं, थोड़ी सी देर इसको और पका लेंगे और इसके बाद इसमें दाल डाल देंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको पूरा व्लॉग जो है ना मेरा अच्छा लगा होगा। आज के व्लॉग में वैसे ज़्यादा कुछ नहीं था, लेकिन सीखने लायक बहुत कुछ था अगर कोई मतलब देखे तो। तो बस अभी व्लॉग का एंड यहीं पे कर रही हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए, मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए। ये देखिए दाल जो है पहले से ही उबली हुई है और इसको मैंने यहाँ पे तड़क दिया है, छौंक लगा दिया है। तो बस यहाँ पे कुछ मुझे और भी बनाना था तो मैंने कुछ दाल का तड़का यहाँ पे लगा दिया और उसके बाद मैं कैप्चर नहीं कर पाई भाई, क्योंकि जब गेस्ट आते हैं ना घर में तो उनको अटेंड करना होता है, उनके साथ हम बिज़ी होते हैं। तो बस यहाँ पे दाल तड़का मेरा लग चुका है और बहुत ही यम्मी लग रही है देखने में। तो तो आजकल मेरा व्लॉग जो है ना बहुत ही लेट आता है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी क्योंकि दिन भर काम में बिज़ी होती हूँ ना और फिर रात के टाइम में व्लॉग एडिट करती हूँ, तो इसलिए बहुत लेट हो जाता है। तो आज के व्लॉग में इतना ही, मिलूँगी आपसे फिर एक नए व्लॉग के साथ। जय माता दी, जय सिया राम, शुभ रात्रि।